पढ़ रहे हैं हमें बता उता कर गए जुम्हे के बाद से ना कुछ फोन किया है ना कुछ बात इससे हुई राजा बजार के चावल पट्टी के रहने वाले मुहम्मद फरीद उद्दिन जिनकी उमर महस 15-16 साल है और रहने वाले राजा बजार के हैं पढ़ाई करते हैं बता है कि पिछले जुमा 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ कि उनके घर वालों ने हमेशा की तरह खाना खाया नावास के बाद खाया खाया खाना खाया कि उन्हें वापस जाने के लिए इजादत दे दी वो घर से तो निकले मदर सा जाने के लिए लेकिन उसके बाद से आज तक कोई खबर नहीं है घर वाले परेशान है और सरकों में उन्हें ढूंड रहे हैं नाकेल डांगा उनका लोकल थाना इलाका होता है नाकेल डांगा थाना में वो जाते हैं जाकर कंप्लेन दर्श करवाते हैं जिसके बाद वो कंप्लेन एफायर में भी तबदील हो जाती है और पुरजोर धूनने की कोशिश की जा रही है उसके बावजूद वो धून के नह ही लड़का है घर से वो निकला है करीब साड़े तीन बजे ओ जो है मदर्सा जाने के लिए मदर्सा वो पहुंचा नहीं मदर्से में जब हम कॉल किया है तो मदर्से वाले लोग ने बोला है कि बच्चे आपका जो है नहीं आया नौ बजे से लेके दस बजे से लेकी गारा ब पहुचने वालों के उसके बाद में बस इस्टान वाले लोग को बोला कि भाई देखिए हमारे बच्चा आना जाना करता था तुमारे गाली से और बच्चा पहुचा नहीं अगर यह बच्चा अगर मिल जाए तो आप हम्रा बच्चा को लंबर दे रहे हैं फोटू दे दिया है आपको हमको ने होगा तो बच्चे को उठा के अमरे राजया बजार में पहुचा देना और नहीं तो फिर फून लंबर से उनको खबर कर देना कि हमां के अपने बच्चा को ले जाए मगर अभी तक बच्चा पता नहीं चला है अब जगा लिया किसी जगा भी पता नहीं चल रहा हो बच्चा पूरे घर ग्रमें जो ऐसे लगा दिया यहां से लेके मेनी बिहार तक क हबर लगाया कहीं बच्चा पता नहीं चल पा रहा हाै कपड़े पेंने व does मोफार नहीं धूर ताणा में जाट करवाये उसके बाद लाल बयारla विसमें केमरा मिचिक उसमें कम से कम 2–3 घंटां हमको देखला दिया मगर फिर भी उसमें उस पदा नहीं चला पिर लोकल में आपने होता है तो आप लोगल के लाए दो तीन जग में जो इस पता चला वह नहीं पसे मोईल कर रहे समझें आप क्या कहिएगा आपके बेटे से कोई नाराजगी थी कोई बात हुई थी नहीं थी मेरे बच्चे अच्छे से घर से गए सलाम दोबापड़ कर गए हमें कुरान से पढ़ रहे हमें बता उता कर गए बच्चे ठीक रोट सीधा गए आद दोबारा जुम्य के बाद से ना कुछ फोन किया है ना कुछ बात उससे हुई बच्चे मेरा मिलने रहे हर हफता आते थे और घर चले जाते थे अच्छा खोशी से अगर वो यह वीडियो देख रहें आप क्या बोलना चाहिए उनको कुछ बोलना चाहते है तो उनको दूलिए कही ना कह किसी का भी नजर पढ़े तो विभाए बाइडाटा जो है सब फून कर दे उसकी फून लंबर है उसके मालूम है उनसे पूछ मात करके सही सलामत उनको पहुचा दे उनकी बहुत मेर्बानी होगा बहुत सुक्रिया अदा करूंगा जो सही सलामत बच्चे को मेरे घर तक पह मैं जब वहां से आ सकते हैं तो मैं जा भी सकता हूं आप नहीं जाई आप प्रिशान मत होई है उसकी घर में भाय था उभी बोला कि चलो हम पहुचा देते हैं मगर फिर भी जो है जैसे घर से निकला चार बज़े तो राजविजार से बस धनने के लिए वहां तक का फोटे होगा कि आप लोग को जहां भी नजर पड़े मेरे घर पे फोन नंबर दिया हुआ उस नंबर पर कॉंटेक करके हमारे बच्चे को सही सलामत पहुचा दे बस यही कहना चाहरे हम लोग अभी 48 घंटे से जादा हो गया है फायर कर दिया गया और बच्चा किसी वज़े से ना मीजास का है और बहुत धंडे रिमाक क्या अगर अगर आप अपको दीख जाएं तो आप उनसे बात करेंगे अगर दिन से यह परेशान है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे और आपके घर का अगर कोई बच्चा या कोई एक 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 इंसान लापता हो जाता तो किस कदर हम परेशान हो सकते इसको जड़ा सा फील कीजिए और इसको ऐसास करते हुए इनकी मदद करने की कोशिश जाएगी और जो लास्ट पूटेज इनका दिखाया है वो भी आपको दिख जाएगा मुझे यकीन है कि आप लोग ढूनने की कोशिश करेंगे और जैसे ही कोई खबर मिलती हमें हो इनका नंबर भी हम डाल दे रहें कैप्शन में आप इन्हें भी फोन कर लें और जरूर से जरूर कॉंटेक्ट करने की कोशिश करें शुक्रिया